Ecosystem web portal में भी OES Mobile Application का लिंक शेयर किया गया है। इससे पहले OES Mobile Application का लिंक गूगल प्ले स्टोर में और onpassive.com web portal पर शेयर किया गया था। जब OES Mobile Application का लिंक इन दोनों प्लेटफॉर्म पर शेयर किया गया था, तब मैंने इन दोनों के ऊपर वीडियो बनाया, लेकिन उस वीडियो पर कई सारे ऐसे comment किए गए थे जिसमें लिखा हुआ था कि जब तक OES Mobile Application का लिंक OES में उपलब्ध नहीं हो जाता है तब तक हम लोग उसे Download नहीं कर सकते। और इस तरह का कन्फ्यूजन कुछ फाउंडर लीडर के कारण बना हुआ है। लेकिन गूगल प्ले स्टोर में या फिर onpassive.com web portal में या फिर ecosystem वेब पोर्टल में शेयर किया गया OES Mobile Application का लिंक एक ही है। आप इन तीनों में से किसी के भी द्वारा OES Mobile Application को Download करेंगे तो आप एक ही OES Mobile Application को Download करेंगे, क्योंकि गूगल प्ले स्टोर में मौजूद OES Mobile Application का लिंक ही onpassive.com web portal पर और ecosystem वेब पोर्टल पर शेयर किया गया है। इसलिए यदि आपने अभी तक OES Mobile Application को Download नहीं किया है और आप OES Mobile Application को Download करना चाहते हैं तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। यदि आप फाउंडर या यूजर हैं, यदि आप फाउंडर या यूजर हैं तो आप इन तीनों में से किसी के भी द्वारा OES Mobile Application को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन तीनों प्लेटफॉर्म में फ़र्क बस इतना है कि जब आप प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को Download करते हैं तो इसका क्रेडिट प्ले स्टोर को जाता है। ONPASSIVE के ट्रैफिक एनालिसिस में यह दिखाया जाएगा कि प्ले स्टोर से इतने लोगों ने इस एप्लीकेशन को Download किया है। वहीं जब आप onpassive.com web portal से इस एप्लीकेशन को Download करते हैं तो इसका क्रेडिट onpassive.com web portal को जाएगा और onpassive के ट्रैफिक एनालिसिस में यह शो होगा कि onpassive.com web portal से इतने लोगों ने OES Mobile Application को Download किया। लेकिन OES Mobile Application को जब आप अपने ecosystem अकाउंट से Download करते हैं तो इसका क्रेडिट किसी को भी नहीं जाता है, क्योंकि ecosystem में आपका अकाउंट पहले से बना हुआ है और आपने अपने ecosystem अकाउंट में अपना एप्लीकेशन को Download किया है। लेकिन जब आपके ecosystem अकाउंट में मौजूद OES Mobile Application का लिंक किसी नए यूजर को शेयर करते हैं और उस लिंक पर क्लिक करके वह यूजर उस एप्लीकेशन को Download करता है और Download करने के बाद वह यूजर ecosystem में अपना अकाउंट क्रिएट करता है तो इसका क्रेडिट आपको जाएगा। आपके लिंक के द्वारा जितने भी नए यूजर ecosystem में अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, OES Mobile Application को Download करेंगे, उतने यूजर की संख्या आपके ecosystem अकाउंट के यूजर में इंक्रीज होगा, यानी आपके ecosystem अकाउंट में जो यूजर की संख्या है उसमें बढ़ोतरी होगा।
इसलिए यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि यदि आप फाउंडर या यूजर हैं तो आप इस एप्लीकेशन को कहीं से भी Download कर सकते हैं। इन तीनों प्लेटफॉर्म में से किसी भी प्लेटफॉर्म से Download कर सकते हैं। लेकिन यदि आप OES Mobile Application के द्वारा अपना अफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हैं, अपने इकोसिस्टम अकाउंट में यूजर को इंक्रीज करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपके इकोसिस्टम अकाउंट में जो OES Mobile Application का लिंक शेयर किया गया है उस लिंक को आपको शेयर करना है। जब आप इकोसिस्टम में लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको OES Mobile Application का लिंक दिख जाएगा। जब आप प्ले स्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा गूगल प्ले स्टोर में चले जाएंगे और यहाँ पर OES Mobile Application को अपने मोबाइल में Download करने का ऑप्शन दिखाई देगा। और जब आप ऐप स्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप ऐप स्टोर में चले जाएंगे और यहाँ से आईफोन में इस मोबाइल एप्लीकेशन को Download कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ गए होंगे कि तीनों प्लेटफॉर्म पर मौजूद OES Mobile Application का लिंक किस तरह का है। इसके बावजूद भी इस वीडियो को लेकर यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।